Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 2018 का साल। तो चलिए जानते हैं 2018 में क्या कहते हैं आपके सितारे। मेष राशिफल 2018 के अनुसार यह वर्ष आपके लिए कई मायनों में महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस दौरान आपकी ज़िंदगी में कई अहम सकारात्मक बदलाव भी होंगे। मेष राशिफल 2018 के मुताबिक शुरुआत में आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन जल्द ही आप इससे बाहर निकल आएंगे। इस साल मेष राशि के जातकों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जिसका कारण है बृहस्पति की आपकी राशि पर कृपा दृष्टि। अगर हम पढ़ाई के क्षेत्र की बात करें तो छात्रों के लिए यह साल बढ़िया भी है और महत्वपूर्ण भी है। इस साल विद्यार्थियों को कई सारे शानदार अवसर भी प्राप्त होंगे। परीक्षा के परिणाम आपके पक्ष में होंगे यदि आप लगन से पढ़ाई करते हैं और आपको रिजल्ट्स भी अच्छे मिलेंगे इस वर्ष। यदि हम वैवाहिक जीवन की बात करें तो यह साल विवाहित जातकों के लिए भी सुखद रहने वाला है। इस साल आप अपने जीवन साथी के साथ कई सुखद क्षण व्यतीत करेंगे। वहीं माता-पिता की सेहत को लेकर सचेत रहने की आवश्यकता होगी इस वर्ष आपको। विशेषकर माता के स्वास्थ्य का खास ख्याल रखना पड़ेगा। सितारों की चाल कहती है कि इस वर्ष आप अपना घर बदल सकते हैं या मकान के पुनर्निर्माण के बारे में योजना बना सकते हैं। कार्य क्षेत्र की अगर हम बात करें तो कार्य क्षेत्र में भी आपको उन्नति के योग बन रहे हैं। यदि आप नई नौकरी की तलाश में हैं तो इस साल आपको कई सारे अच्छे अवसर मिल सकते हैं। इस अवधि में आपको अत्यधिक यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जिनमें कुछ यात्राएं काम के सिलसिले में भी हो सकती हैं और कुछ धार्मिक यात्रा के भी योग बन रहे हैं। राशिफल 2018 के अनुसार इस साल आपको आय के भी कुछ नए साधन मिल सकते हैं। तो कुल मिलाकर यह वर्ष सामाजिक और व्यावसायिक दोनों क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी इस वर्ष। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।